दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। पिछली कक्षा में हम लोगों ने बात किया था भक्ति काल के उद्भव की, भक्ति काल के विकास की और किसने क्या मत दिया, भक्ति काल का जो विकास हुआ या भक्ति काल कैसे विकसित हुआ, ईसाइयत की देन किसने माना, इस्लामी आक्रमण की देन किसने माना, या ऐतिहासिक सामाजिक शक्तियों के रूप में जनता के दुख कष्टों से हुआ, किस तरीके से हुआ, या रामविलास शर्मा ने क्या कहा, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पिछली कक्षा में बात किया था। आज की कक्षा में जो हम लोग बात करने जा रहे हैं वो भक्ति काल में आप जानते हैं सगुण भक्ति और निर्गुण भक्ति दो है, जिनमें से हम लोग आज बात करेंगे निर्गुण भक्ति धारा के तहत संत मार्गी या ज्ञान मार्गी काव्यधारा की बात आज की जाएगी। जो हमारे नए मेंबर्स हैं, जो वीडियो देख रहे हैं हमारे चैनल पर, उनको मैं बता दूं, इस चीज़ से अवगत करा दें कि हमारे यहाँ UGC-NET, TGT, PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर का बैच जो चल रहा है, अगर आप भी उस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो नंबर दिया गया अस्सी बावन अट्ठावन चार डबल जीरो चार सत्तानबे इक्कीस छियालीस सत्ताईस चालीस, इन दोनों में से किसी भी नंबर पर फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके आप फीस और सारी जानकारी ले सकते हैं। साथ ही साथ जो पब्लिक वीडियो बीच-बीच में कभी-कभी कर दिए जाते हैं, जैसे ये वीडियो आप देख रहे हैं, तो ऐसे ही वीडियो अगर आपको पब्लिक बीच-बीच में कभी-कभी अगर आपको देखना है तो भी चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो भी पब्लिक किया जाए वो आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं संत मार्गी या ज्ञान मार्गी काव्य धारा की बात। सबसे पहले जान लेते हैं कि भक्ति काल, भक्ति काल में ये मैंने पहले आपको सारी चीज़ बता दिया है, निर्गुण काव्यधारा और सगुण काव्यधारा दो धाराएं हैं। निर्गुण काव्यधारा पुनः दो भागों में विभाजित किया गया, ज्ञानाश्रयी शाखा और प्रेमाश्रयी शाखा। ज्ञानाश्रयी शाखा को संतमार्गी शाखा भी कहा जाता है और प्रेमाश्रयी शाखा को सूफी काव्यधारा भी कहा जाता है। दूसरा सगुण काव्यधारा के तहत अगर बात करें तो राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा है। इनके कवि कौन-कौन से हैं, इन कवियों के नाम भी मैंने दे दिया। और आप जानते हैं छोटी-छोटी परीक्षाओं में जैसे टीजीटी पीजीटी की अगर हम बात करें तो इसमें पूछ लेता है कि निम्न में से कौन सा, कौन से कवि राम भक्ति शाखा के नहीं हैं, या राम भक्ति शाखा के कौन से हैं, या कृष्ण भक्ति शाखा के कौन से हैं, या सूफी काव्यधारा के कवि कौन हैं, या संतमार्गी शाखा के कवि कौन हैं। तो ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर नाम भी दे दिया है। जो हमारे पेड मेंबर्स हैं अभी उनके पास ये पीडीएफ भी पहुंच जाएगा, और वैसे सुबह मैंने 10 बजे पीडीएफ भेज दिया है। भक्ति, भक्ति की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं निर्गुण निर्गुण धारा या ज्ञानाश्रयी शाखा, इसमें आप जानते हैं कि ज्ञानाश्रयी शाखा का जो नामकरण है या निर्गुण काव्यधारा का जो नामकरण है वो अलग अलग लोगों ने अलग अलग नाम से किया। जैसे हम लोग अगर बात करें गणपति चंद्रगुप्त की, आप कहीं अगर लिख भी लिखना चाहें तो आप लिख भी सकते हैं गणपति चंद्रगुप्त। गणपति चंद्रगुप्त का नाम लिख लीजिए, राम कुमार वर्मा का नाम लिख लीजिए और परशुराम चतुर्वेदी का नाम लिख लीजिए। इन तीनों लोगों ने संत मार्गी काव्यधारा को संत काव्य कहा या ज्ञानाश्रयी काव्यधारा को संत काव्य कहा। ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि संत काव्य किसने कहा है, तो आप लिख सकते हैं संत काव्य गणपति चंद्रगुप्त, रामकुमार वर्मा और परशुराम चतुर्वेदी ने संत काव्य कहा है। वहीं निर्गुण भक्ति हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा, तो ज्ञानाश्रयी शाखा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। गणपति चंद्र और रामकुमार वर्मा जिन्होंने संत काव्य कहा, उन्होंने संत काव्यधारा का प्रथम कवि नामदेव को माना है। अभी जो मैंने आपको बताया गणपति चंद्रगुप्त और रामकुमार वर्मा, इन दोनों लोगों ने संत काव्य कहने के साथ साथ इस काव्यधारा यानी संत काव्यधारा या ज्ञानमार्गी काव्यधारा का प्रथम कवि नामदेव को कहा है। जबकि रामस्वरूप चतुर्वेदी हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, इन लोगों ने संत काव्यधारा का प्रथम कवि कबीरदास को माना है। तो ये कुछ प्रारंभिक चीजें हैं जो बतानी जरूरी थी। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बात करते हैं निर्गुण काव्यधारा में कि तेरहवीं सदी तक धर्म के क्षेत्र में बड़ी अव्यवस्था आ गई थी। जनता में सिद्धों और योगियों द्वारा प्रचलित अंधविश्वास फैल रहे थे। शास्त्र ज्ञान संपन्न वर्ग में भी रूढ़ियों और आडंबरों की प्रधानता हो चली थी। मायावाद के प्रभाव से लोक विमुखता और निष्क्रियता के भाव समाज में पनपने लगे थे। तो ऐसे में भक्ति आंदोलन के तहत एक ऐसा वर्ग जो ईश्वर की परम सत्ता में विश्वास तो करता था, लेकिन उनके रूप, मूर्त रूप में नहीं, इसका उदय हुआ और इसी को कहा गया ज्ञानमार्गी काव्य धारा या संत मार्गी काव्य धारा। लेकिन इसी आप देखेंगे कि इस आंदोलन में बहुत सारे कवि हुए, लेकिन सबसे अग्रणी अगर कवि की बात करें तो सबसे अग्रणी कवि कबीरदास हैं।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा भी है कि निर्गुण मार्ग के निर्दिष्ट प्रवर्तक कबीरदास ही हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। अगर हम डॉक्टर बच्चन की बात करें तो आपने पढ़ा भी होगा, डॉक्टर बच्चन सिंह ने भी कहा है कि हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि निर्गुण मार्ग मार्ग के अगर सबसे अग्रणी कवियों में देखा जाए तो सबसे अग्रणी कवियों में कबीर दास का ही नाम लेना होता है। कबीर दास ही हैं, क्योंकि डॉक्टर बच्चन सिंह ने भी कहा कि हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर हैं। वहीं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने भी कहा कि निर्गुण मार्ग के निर्दिष्ट प्रवर्तक कबीर दास ही हैं। संत मार्गी या ज्ञान मार्गी काव्यधारा में अगर हम देखें तो इसकी प्रवृत्तियां कौन-कौन सी हैं, इनकी प्रवृत्तियों पर भी हमको ध्यान देना है। देखिए, ज्ञानमार्गी काव्यधारा में संत कवियों ने ज्ञान मार्ग का आश्रय लिया। संत कवियों में श्रेष्ठ कबीर ही हैं और उन्होंने कहा कि बिना गुरु के ज्ञान के ईश्वर का साक्षात्कार अर्थात आत्मज्ञान नहीं हो सकता। और उन्होंने ये कहा कि ज्ञान प्रकाश या गुरु मिलिया सो जिन विसर जाए, जब गोविंद कृपा करी तब गुरु मिलिया आए। तो इस तरीके से कबीर ने यह कहा कि बिना ईश्वर का साक्षात्कार या आत्मज्ञान नहीं हो सकता है। इससे तो साफ स्पष्ट है कि ज्ञानमार्गी शाखा में गुरु के महत्व पर बल दिया गया, सदगुरु का महत्व बताया गया। तो अभी हम लोग ज्ञानमार्गी काव्यधारा की विशेषताओं की बात करेंगे। इस धारा के कवियों में अगर देखें तो कबीर के अलावा रैदास भी हैं, दादू हैं, मलूक दास हैं, सुंदर दास हैं, गुरु नानक देव हैं आदि कवि इसमें हैं। खैर, इन लोगों की बात अभी आगे हम लोग वीडियो में करेंगे। ज्ञानमार्गी काव्यधारा की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं? सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि आत्मविश्वास की प्रबलता। जो संत कवि थे वो प्रायः निरक्षर थे। उन्होंने विभिन्न संप्रदायों द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों को सुना था। अतः शास्त्रों ने उन पर जो प्रहार किया उनसे प्रभावी नहीं, प्रभावित नहीं हुए। उन्होंने शंकराचार्य, वैष्णव व सूफी कवियों, नाथ योगियों की परंपरा से स्वयं को अच्छे लगने वाले विचारों को ग्रहण किया। इससे उनमें अथाह आत्मविश्वास की भावना आ गई और निडर होकर वह स्वानुभूति को अभिव्यक्ति कर सके। और इस अभिव्यक्ति को, इस स्वानुभूति को अभिव्यक्त करने में सबसे प्रमुख स्थान अगर देखें तो कबीर का रहा है। कबीर ने कहा है कि पानी बाढ़े नाव में, घर में बाढ़े दाम, दोनों हाथ उलीचिए यह सज्जन को काम। कबीरा शोधन संचिए जो आगे को होए, शीश चढ़ाए गाठरी जात न देखा कोई।
इसी के साथ ज्ञानमार्गी काव्यधारा में सदगुरु का महत्व है। संत कवियों ने गुरु के महत्व को रेखांकित किया। गुरु की वास्तविक गुरु और कहा उन्होंने कि गुरु ही वास्तविक पथ प्रदर्शक है, उसी के बताए गए मार्गों का अनुसरण करके ही लक्ष्य की प्राप्ति संभव है। अतः गुरु का स्थान ईश्वर से भी ऊंचा है। और कहा कि गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरु ही राम नाम का महामंत्र करता है, महामंत्र प्रदान करता है, जिसके द्वारा भवसागर से मुक्ति मिलती है। अतः गुरु की महिमा का जितना भी वर्णन किया जाए वह कम है। और कहा गया कि राम नाम के पट तरे देखे देवे को कछुनाए, क्या ले गुरु संतोषिए हौस रही मन माए। चौसठ दीवा जोड़ कर चौदह चंदा माए, तिह घर किसको आ, किसको चांदना, जेह घर गोविंद नाए। तो इस तरीके से गुरु की गुरु का महत्व का वर्णन किया गया और कहा गया कि ईश्वर से ऊंचा स्थान गुरु का है, क्योंकि ईश्वर को प्राप्त करने का जो मार्ग है, प्राप्त करने का मार्ग दिखाने वाला गुरु ही है। खैर, गुरु का महत्व सगुण भक्ति धारा में भी स्वीकार किया गया है। मीरा ने भी अपने गुरु की वंदना की है। ऐसी बात नहीं कि केवल निर्गुण काव्यधारा में ही गुरु के महत्व का वर्णन है, सगुण काव्यधारा में भी आप देखेंगे तो गुरु के महत्व को स्वीकार किया है मीरा ने और गुरु की वंदना भी की है। निर्गुण ब्रह्म के प्रति आस्था आपको संत मार्गी काव्यधारा में देखने को मिलेगा। इन्होंने निर्गुण निराकार ब्रह्म की उपासना पर बल दिया। इनका मानना था कि ब्रह्म निराकार है, उसका कोई रूप नहीं है, कोई रंग नहीं है, कोई आकार नहीं है, लेकिन वो कण कण में निवास करता है। वो ब्रह्म अविनाशी, घट घट वासी और सर्वांतर्यामी है। उसके स्वरूप का विश्लेषण किया कि जाके मुंह माथा नहीं, नाही रूप कुरूप, पुष्प वास्ते पातरा, ऐसा तत्व अनूप। कबीर ने सामान्य जनता की आराधना संबंधी कठिनाइयों का अनुभव किया और उसके अनुसार ब्रह्म का स्वरूप निर्धारित किया और उन्होंने कहा कि कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे बनमाए, ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे नाय। नाम नाम का, राम नाम का महत्व भी आपको देखने को मिलेगा। इसमें राम नाम के महत्व को भी उन्होंने स्वीकारा है और नाम के महत्व को भी उन्होंने आगे बढ़ाया है। जैसे उन्होंने कहा कि दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। संत मार्गी काव्यधारा में आप देखेंगे कि संसार की असारता का निरूपण किया गया। संत कवियों ने इस संसार को असत्य, सारहीन और आभासी बताया है। इसके लिए उन्होंने पानी केरा बुलबुला शब्द का प्रयोग किया, कागज की पुड़िया शब्द का प्रयोग किया, धुएं का धौरहर शब्द का प्रयोग किया, सेमल का फूल शब्द का प्रयोग किया। संत कवियों ने बहिर्जगत को आभासी और असत्य बताते हुए अंतर्जगत की सत्यता को प्रमाणित करने का प्रयास किया है। वास्तविकता का दर्शन तो अंतर्मन में ही हो सकता है। यानी यहाँ पर आप देखेंगे कि तो निर्गुण ब्रह्म के प्रति आस्था व्यक्त किया गया है। इनका लक्ष्य निर्गुण ब्रह्म की प्राप्ति है। यद्यपि इन्होंने उसे प्राप्त करने के लिए सगुण साधना का तो प्रयोग किया है, नाम का प्रयोग किया है, लेकिन इनके जो ब्रह्म है वो निर्गुण है, निराकार है। संसार असत्य है। और कहा इन्होंने कि ऐसा यह संसार है जैसा सेमर फूल, दिन दस के व्यवहार में झूठे रंग न भूल। अंत साधना पर बल दिया। वही जगत को इन्होंने असत्य बताया और अंतर साधना पर बल दिया। कहा जब तक अंतर साधना नहीं होगी, अंतर मन साफ नहीं होगा, तब तक बाह्य जगत से कुछ नहीं होने वाला है। संतों ने स्पष्ट रूप से कहा कि जब तब से जब तक कुछ नहीं हो सकता, ना ही धार्मिक ग्रंथों के अध्ययन से कुछ हो सकता है, जब तक कि आत्मशुद्धि नहीं हो जाती है। और कहा कि माला फेरत जुग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डार दे मन का मन का फेर। पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। बाह्य आडंबरों का विरोध किया गया। बाह्य आडंबरों में आप देखेंगे कबीर ने अपने व्यंग प्रहार से मौलवियों पंडितों पर जमकर चोटें की। इनके व्यंग में जो पैनापन व गंभीरता है वह अन्यत्र दुर्लभ है। कबीर की व्यंगात्मकता की प्रशंसा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी की है। इन्होंने जाति पात पर बाह्य आडंबर में जाति पात का विरोध किया। कहा जाति पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का हुई। वहीं हिंदू संप्रदाय से आई हुई जो रूढ़िगत विकृतियां थीं उनका जमकर विरोध किया, मूर्ति पूजा का विरोध किया, धार्मिक हिंसा, रोजा, व्रत, तीर्थ, हज आदि आडंबरों की आलोचना की। और उन्होंने कहा कि एक, एक ज्योतिते सब उत्पन्ना को बाभन को सूदा, जाति पाति का विरोध। पाहन पूजे तो हर मिले, पाहन पूजे हर मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते ते चाकी भली पीस खाए संसार। काकर पाथर जोर के मस्जिद लई बनाए, ता चढ़ मुल्ला बांग दे क्या बहरा हुआ खुदाए। तो ये सारी चीज़ें कबीर ने कहा है। संत मार्गी या ज्ञान मार्गी काव्यधारा के तहत आप देखेंगे कि इन्होंने अहिंसा पर बल दिया, यानी संत कवियों ने हिंसा का विरोध किया और अहिंसा की प्रतिष्ठा की। ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उस समय समाज में हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों में हिंसात्मक प्रवृत्तियां थीं।
उनका मानना था कि कण कण में ईश्वर का निवास है, इसलिए जीव हत्या करना पाप नहीं बल्कि परम पाप है। और यही कारण है कि शाक्त मतानुयायियों का प्रबल विरोध किया गया और कहा गया दिन भर रोजा रात है रात हनत है गाय, ये तो खून वह बंदगी कैसी कैसे खुशी खुदाए। बकरी पाती खात है ताकि काढ़ी खाल, जो नर, नर बकरी खात है ताको कौन हवाल। तो इस तरीके से जीव हत्या पर भी इन्होंने व्यंग्य किया, जीव हत्या पर इन्होंने प्रहार किया। तो ये संतमार्गी या ज्ञानमार्गी काव्यधारा की आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये विशेषताएं देखने को मिलेंगी। सामाजिक असमानताओं का विरोध किया गया। वर्ण व्यवस्था का भी आप देखेंगे तो ज्ञानमार्गी काव्यधारा में विरोध किया गया। वर्ण व्यवस्था पर मैंने अभी आपको बताया कि वर्ण व्यवस्था पर भी विरोध किया गया और कहा गया कि जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को भजे हरि का सो हरि का होई। संत कवियों ने शास्त्रों का भी विरोध किया क्योंकि शास्त्र उनके लिए अभिजात्यता के प्रतीक हैं और सामाजिक व्यवस्था में भेदभाव को जन्म देते हैं। शास्त्रों का इतना प्रखर विरोध बाद के साहित्य में नहीं देखा गया जितना भक्ति काल में देखा गया है। तो ऐसा भी प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है कि निम्न में से किस काल में सबसे अधिक शास्त्रों का प्रखर विरोध किया गया है, तो आपका उत्तर होगा भक्ति काल में। रैदास जैसे कवियों ने भी अपना भाव प्रकट किया सामाजिक असमानता को लेकर, वर्ण व्यवस्था को लेकर। रैदास ने कहा कि जाति ओछा जाति ओछा पाती ओछा ओछा जन्म हमारा, राम राज की सेवा कीन्ही कही रवि कही रविदास चमारा। तो इस तरीके से उन्होंने वर्ण व्यवस्था का विरोध किया, जाति पात के ऊपर उन्होंने व्यंग किया। संत काव्य की अगर भाषा की बात करें हम लोग तो यहाँ से भी हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। संत काव्य की जो भाषा है वो अपरिष्कृत है। साहित्यिक भाषा के स्थान पर संत कवियों ने बोलचाल की भाषा का प्रयोग किया और उनकी भाषाओं में ब्रज, अवधी, खड़ी बोली खड़ी बोली, राजस्थानी, पंजाबी, फारसी, अरबी आदि के शब्द आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा क्यों था, मैं आपको बता दूं कि जो संत कवि थे, संत कवि स्वयं को श्रेष्ठ कवि साबित करना इनका उद्देश्य कभी भी नहीं रहा है और ये घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे, यानी जगह जगह पर जाकर अपना उपदेश देते थे और उपदेश देना ही इनका स्वभाव था। अतः इनकी भाषा में आप देखेंगे तो भिन्न भिन्न स्थानों के शब्द जुड़ गए, यानी जहाँ जहाँ गए वहाँ वहाँ की भाषा के शब्द जुड़ते चले गए।
इन्होंने अनेक संप्रदायों के मतों को भी ग्रहण किया, इसलिए उन्हीं प्रतीकों का प्रयोग भी स्वाभाविक रूप से इन्होंने किया है। इनकी भक्ति भी निराकार ब्रह्म के प्रति थी, तो इन सब का प्रभाव इनकी भाषा पर पड़ता गया और इनकी भाषा जो थी वो कैसी हो गई, सधुक्कड़ी हो गई। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, पंचमेल यहाँ से हटा दीजिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संतों की भाषा को, कबीर की भाषा को क्या कहा है, सधुक्कड़ी भाषा कहा है। और कबीर ने कहा भी है कि संस्कृत है कूप जल भाखा बहता नीर। संत कवियों ने उलटबासियों का प्रयोग किया है। आप देखेंगे उलटबासी का प्रयोग क्यों किया आखिर में, यहाँ पर थोड़ा सा आपको बताना चाहेंगे कि संत कवियों ने उलटबासी का प्रयोग क्यों किया। बाय the way, अगर आपसे कोई प्रश्न पूछता है कि आप तो साहित्य के विद्यार्थी हैं, आप तो साहित्य पढ़ते हैं और भारत की सबसे बड़ी जो परीक्षा है UGC-NET, शिक्षा के क्षेत्र में UGC-NET JRF की आप तैयारी कर रहे हैं, और आप जरा बताइए कि संत कवियों ने उलटबांसी का प्रयोग क्यों किया, किस प्रभाव में आकर किया। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हठ योग के प्रभाव के कारण। किसके प्रभाव के कारण? हठ योग। हठ योग के प्रभाव के कारण इनकी भाषाओं में उलटबासियों का प्रयोग हुआ है। उन्हें समझने के लिए उनकी प्रतीकात्मक शब्दावली को सुलझाना आवश्यक है। इसलिए आप देखेंगे कि उलटबासियों में जैसे कहा गया कि नैया बिच नदिया डूबत जाए, बरसे कंबल भीजे पानी, कितना उलटबासी का प्रयोग है। बरसे कंबल भीजे पानी, ऐसा नहीं कि बरसे पानी भीजे कंबल, नहीं, बरसे कंबल भीजे पानी, ये उलटबासी है। अगर काव्य रूप की बात की जाए तो संतों का जितना साहित्य है सारा का सारा साहित्य मुक्तकों के रूप में उपलब्ध है। जिस अमूर्त की चर्चा उन्होंने की और जिस अंतঃसाधनात्मक अनुभूतियों को वे अभिव्यक्त करना चाहते थे, उसके लिए उन्होंने किस शैली का प्रयोग किया, तो आप लिख सकते हैं उसके लिए उन्होंने मुक्तक शैली का प्रयोग किया है। क्योंकि आप लोग कॉपी पेन लेकर तो बैठे ही होंगे, जो हमारे पुराने मेंबर्स हैं वो जानते हैं कि कॉपी पेन लेकर ही बैठे वीडियो देखने, ताकि जो भी चीज़ें अलग से बताई जाए उन्हें आप लिखते चलें। तो संत कवियों ने किस शैली का प्रयोग किया है? मुक्तक शैली का प्रयोग किया। अगर बात छंदों की की जाए तो निर्गुण संतों ने दोहा शब्द, दोहा छंद का प्रयोग किया है, शब्द का प्रयोग किया है, रमैनी का प्रयोग किया है, फाग का प्रयोग किया है, आदि छंदों का प्रयोग इन लोगों ने किया है। संत कवियों में मैंने जैसा कि अभी आपको बताया था कि रैदास हैं, कबीर हैं, जम्भनाथ हैं, हरदास निरंजनी हैं, गुरु नानक हैं, सिंगा हैं, लालदास, दादू दयाल, मलूक दास, बाबा लाल, सुंदरदास आदि हैं। लेकिन सबसे सर्वश्रेष्ठ या प्रमुख कवि अगर देखें तो कबीरदास हैं।
इससे पहले की कक्षा में मैंने कबीर के लिए अलग से वीडियो एक आप लोगों को लेक्चर दिया था। उस लेक्चर को मैं अभी फिर आपको कबीर के ऊपर जो है वो मैं सेंड कर दूंगा। पूरा कबीर का विस्तृत एक वीडियो है जो कि 40 से 50 मिनट के साथ 50 मिनट का शायद है, उसे आप लोग देख लेंगे तो कबीर से जितने भी प्रश्न बनते हैं वो आपके हो जाएंगे। लेकिन कबीर से संबंधित कुछ कथन जो कहे गए हैं वो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर मैंने दे दिया। फिर आगे हम लोग बात करते हैं मलूक दास की, दादू दयाल की, लाल दास की, हरदास निरंजनी की, इनकी बात करेंगे। कबीर विस्तृत इस वीडियो में नहीं होगा क्योंकि कबीर का विस्तृत वीडियो अलग बना हुआ है और वो मैं अभी आप लोगों को, जो हमारे पेड मेंबर्स हैं, अभी मैं सेंड कर दे रहा हूं आप लोगों को। रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है कबीर दास के बारे में कि निर्गुण मार्ग के निर्दिष्ट प्रवर्तक कबीर दास ही थे, मैंने अभी आपको बताया है। वहीं डॉक्टर बच्चन सिंह ने भी कहा है कि हिंदी भक्ति काव्य का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता कबीर हैं। मैंने ये भी आपको बताया कि संत काव्यधारा या ज्ञानमार्गी काव्यधारा के प्रथम कवि कबीर हैं, किसने माना है, तो मैंने आपको बताया कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने माना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना है, रामस्वरूप चतुर्वेदी ने माना है। जबकि संतमार्गी काव्यधारा के प्रथम कवि नामदेव को गणपति चंद्र गुप्त और रामकुमार वर्मा ने माना है। अभी मैंने आप लोगों को ये चीज़ बताया भी है। अब यहाँ पर आप देखें कि इसके अलावा कबीर के बारे में और भी जो प्रश्न पूछे जाते हैं, तो कबीर के बारे में ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि इनका जन्म कहाँ हुआ, तो आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि कबीर का जन्म स्थान काशी है, काशी। और मृत्यु कहाँ पर हुआ, तो मगहर में हुआ। मगहर में जाकर इन्होंने शरीर त्यागा था। तो ये दोनों चीज़ें कभी-कभी पूछ ली जाती हैं, बहुत ही साधारण, जैसे एक आध प्रश्न तो साधारण दिया ही जाता है। और इनके गुरु का नाम क्या है, रामानंद हैं। इन और इन जाति कौन सी है, जुलाहा है। माता पिता नीरू और नीमा है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को जो साधारण है वो आपको पता ही होगा। कबीर की पत्नी का नाम लोई था, उनकी पुत्री का नाम क्या था, तो ये सारी चीज़ें ऐसे पूछ ली जाती हैं। कमाली के बारे में पूछ लिया जाता है, उनकी पुत्री के बारे में, तो ये सारी चीज़ें कभी-कभी पूछ ली जाती हैं और वो सारा विस्तृत आपको अगले वीडियो में मिलेगा। कुछ मुसलमानों के अनुसार कबीर के जो गुरु का नाम था वो सूफी फ़कीर शेख तकी थे। कबीर सिकंदर लोदी के गुरु थे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को भाषा का डिक्टेटर कहा है।
कबीर की बानियों का सबसे पुराना नमूना अगर आप देखें तो गुरु ग्रंथ साहब में संकलित है। कबीर की वचनावली की सबसे प्राचीन प्रति सन 1512 ईस्वी में लिखी गई, यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। यहाँ पर मैंने यह कथन इसलिए सारी चीज़ें दे रखा है क्योंकि इनसे हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। बाकी कबीर विस्तृत में आपको तो सारी चीज़ें मिलेंगी ही मिलेंगी, लेकिन यहाँ पर मैंने सोचा कि आप लोगों को अगर ये उपलब्ध करा दिया जाएगा तो सही रहेगा। कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा? श्याम सुंदर दास ने कहा है, जबकि सधुक्कड़ी किसने कहा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। कबीर की वाणी का संग्रह उनके शिष्य धर्मदास ने किया है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है। धर्मदास ने किस नाम से किया? बीजक नाम से किया। और बीजक के तीन भाग हैं, साखी, शबद और रमैनी। इनमें रमैनी की बात करें तो रमैनी आप देखेंगे कि रमैनी किस शैली में है। रमैनी मतलब होता है, आप जानते होंगे, रामायण। रामायणी का शाब्दिक अर्थ होता है रामायण। ये दोहा चौपाई शैली में लिखी गई है और इसकी भाषा कौन सी है? तो ब्रज भाषा व पूर्वी बोली है इसकी भाषा। वहीं शब्द, शब्द की अगर बात करें तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है शब्द। शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है शब्द और ये गेय पद है। इसकी भाषा ब्रज भाषा और पूर्वी बोली है, जबकि साखी, साखी मतलब साक्षी, साखी दोहा शैली में लिखी गई है। इसकी भाषा कैसी है? तो राजस्थानी, राजस्थानी पंजाबी मिली खड़ी बोली है। तो यहाँ पर बात हम, हम लोगों ने किया कि इनकी जो साखी शब्द रमैनी है उसमें किस छंद का प्रयोग हुआ है, भाषा कौन सी है और इसका अगर देखा जाए तो संग्रह किसने किया? तो धर्मदास ने किया है। किस नाम से? तो बीजक नाम से इन्होंने किया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा कि कबीरदास मुसलमान वंश में पैदा होकर भी सत्संग के बल पर हिंदू शास्त्रीय मतों को इतना जान सके थे। यह सिद्धांत वस्तुतः किसी दृढ़ प्रमाण पर आधारित नहीं है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है कबीर, 1971 ईस्वी में प्रकाशित हुआ कबीर नामक ग्रंथ। किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी का। उन्होंने अपने इस ग्रंथ में कहा कि कबीरदास का रास्ता उल्टा था, उन्हें सौभाग्यवश सुयोग भी अच्छा मिला था। जितने प्रकार के संस्कार पढ़ने के रास्ते हैं वे प्रायः सभी उनके लिए बंद थे। हिंदू होकर भी हिंदू नहीं थे, वे साधु होकर भी साधु नहीं थे, वैष्णव होकर भी वैष्णव नहीं थे, योगी होकर भी योगी नहीं थे। वे भगवान की ओर से सबसे न्यारे बनाकर भेजे गए थे। ये किसने कहा है? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपनी ग्रंथ, अपने ग्रंथ कबीर में कहा है। कबीर के बारे में कहा भी जाता है कि वह वैष्णव को अपना संगी कहते हैं, लेकिन विष्णु का जो चौदह अवतार है उसी को उन्होंने चौदह भुवन कहा और उन्होंने चौदह भुवनों का चौधरी कहकर विष्णु का मजाक भी उड़ाया है।
किसके बारे में कहा गया? कबीर के बारे में। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है कि कबीर की वाणी वह लता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, शायद ही आपको हर पुस्तक में मिले या हो सकता है कुछ लोगों को मिला भी ना हो। कबीर की वाणी वह लता है जो योग के क्षेत्र में भक्ति का बीज पड़ने से अंकुरित हुई। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये कथन, ध्यान रखना आप लोग। वहीं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संतों की वाणियों को अव्यवस्थित और उटपटांग, भद्दी, तुकबंदियों से युक्त रूपकों वाली तथा भक्ति रस की सरसता से रहित कहकर उन्हें साहित्य की कोटि से बाहर निकाल देने की संस्तुति की है। वहीं श्याम सुंदर दास ने कहा कि सत्य के प्रकाश का साधन बनकर जिसकी प्रगाढ़ अनुभूति उनको हुई थी, कविता समूह उनके यहाँ पर आ बैठी। ऐसा किसने कहा? तो श्याम सुंदर दास ने कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा कि कबीर के पदों में जो महान प्रकाश पुंज है वो बौद्धिक आलोचना का विषय नहीं है, वो म्यूजियम की चीज़ नहीं है, बल्कि जीवित प्राणवान वस्तु है। ये कबीर के बारे में जो भी कथन कहे गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने यहाँ पर दे दिया। वैसे कबीर से संबंधित आपको वीडियो अभी आपको मिलेगा, कबीर के विस्तृत का वीडियो अभी आपको मिलेगा जो 40 से 50 मिनट का लगभग है, लेकिन फिर भी कबीर के ऊपर जो भी कथन कहे गए हैं इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर इन्हें सम्मिलित कर लिया है। बाकी अभी आगे हम लोग संतमार्गी काव्यधारा के जो कवि हैं उनकी बात करेंगे। हजारी प्रसाद द्विवेदी का यह कथन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, अगर आपने कभी पढ़ा हो तो ज़रूर बताइएगा। जितने भी साहित्य के विद्यार्थी हैं जो भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आपने कभी कहीं पढ़ा हो तो ज़रूर बताइएगा कि इससे पहले क्या आपको ऐसे महत्वपूर्ण कथन कहीं पर मिले हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा कि यद्यपि कबीर ने कहीं काव्य लिखने की कल्पना नहीं की, तथापि उनकी आध्यात्मिकता रस की गगरी से, रस की गगरी से छलके हुए रस से काव्य की कटोरी से, काव्य की कटोरी में भी कम रस इकट्ठा नहीं हुआ। ये किसने कहा है? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है। वहीं रामकुमार वर्मा ने कहा कि यद्यपि कबीर ने पिंगल और अलंकार के आधार पर काव्य रचना नहीं की, तथापि उनकी काव्यानुभूति इतनी उत्कृष्ट थी कि वे सरलता से महाकवि कहे जा सकते हैं। उनकी कविता में छंद और अलंकार गौण है और संदेश प्रधान। रामकुमार वर्मा ने कबीर के रहस्यवाद पर भी कहा है कि उन्होंने अद्वैतवाद से, बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है, ध्यान दीजिएगा, उन्होंने अद्वैतवाद से माया और चिंतन तथा सूफी मत से प्रेम लेकर अपने रहस्यवाद की सृष्टि की है। सूफी मत की स्त्री रूप भगवान की भावना से, भगवान की भावना ने अद्वैतवाद के पुरुष रूप भगवान की भावना के सामने सिर झुका लिया है। ऐसा कथन किसका है? तो रामकुमार वर्मा का है। तो कबीर ने जो राम की बात की है, कबीर के राम हैं कौन? कबीर तो निर्गुण है, फिर उन्होंने राम का नाम क्यों लिया? खैर, हम लोग कबीर विस्तृत में इसकी बात करेंगे। यहाँ पर संक्षेप में आपको बता दें कि कबीर के राम के स्वरूप का निर्धारण हिंदी साहित्य का एक विवादास्पद प्रश्न है। कुछ लोग सगुण मानते हैं तो कुछ लोग निर्गुण मानते हैं, निराकार मानते हैं। सगुण मानने वाले दशरथ पुत्र अवतारी राम कहते हैं, लेकिन यहाँ पर खंडन किया गया कि दशरथ सुत तेहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, निर्गुण राम जपहु रे भाई। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा संशय ये हो जाता है कि कबीर ने आखिर ने आखिर में राम का ही नाम क्यों लिया, कोई और नाम ले लेते। लेकिन मैं आपको बता दूं, कबीर ने राम नाम इसलिए लिया क्योंकि उनके गुरु जो रामानंद थे, रामानंद ने कबीर को नाम दिया था राम का, कि आप राम नाम का जप करें। तो इसलिए कबीर ने अपने निर्गुण ब्रह्म का नाम राम रखा। राम को निर्गुण मानने का मूल कारण यह था कि कबीर शंकर के अद्वैतवाद और नाथ संप्रदाय से भी अधिक प्रभावित थे, एक कारण यह भी है। और उन्होंने कहा है कि कबीर कूता राम का मुतिया मेरा नाव, गले राम की जेवड़ी जित खींचे तित जाऊं। कबीर ने, लेकिन कबीर ने कभी कभी ये खुद स्वीकार किया और उन्होंने कहा कि सगुण और निर्गुण में विभेद करना संभव नहीं है। उन्होंने कहा कि संतो संतो धोखा कासु कहिए, गुण में निर्गुण, निर्गुण में गुण, बाट छाड़ क्यों बहिए। तो कहीं कहीं पर उन्होंने सगुण और निर्गुण में कहा कि कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। जो कबीर का दर्शन है, अगर कबीर के दर्शन की बात की जाए तो कबीर ब्रह्म को एकमात्र सत्ता मानते हैं और कहते हैं कि कण कण में राम है। इसीलिए तो उन्होंने जीव हत्या का विरोध किया और उन्होंने कहा कि जल में कुंभ, कुंभ में जल है, बाहर भीतर पानी, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह तथ कहें ज्ञानी। कबीर के रहस्यवाद की अगर बात की जाए तो कबीर का जो रहस्यवाद है तो विचार के क्षेत्र में जो अद्वैतवाद है, भावना के क्षेत्र में वही रहस्यवाद है। तो यहाँ रहस्यवाद की अगर बात करें तो रहस्यवाद दो प्रकार का होता है, साधनात्मक रहस्यवाद और भावनात्मक रहस्यवाद। साधनात्मक रहस्यवाद नाथ संप्रदाय की हठयोग साधना पद्धति पर आधारित है। आप अगर लिखना चाहें तो कहीं लिख लें कि साधनात्मक रहस्यवाद नाथ संप्रदाय की हठयोग साधना पद्धति पर आधारित है।
वहीं भावनात्मक रहस्यवाद की अगर बात करें तो भावनात्मक रहस्यवाद सूफियों से सूफियों से कबीर को प्राप्त हुआ। इसका विस्तृत आप कबीर का जो वीडियो देंगे उसमें आपको पूरा विस्तृत मिलेगा, आप देखिएगा। लेकिन कबीर का जो रहस्यवाद है वो साधनात्मक रहस्यवाद और भावनात्मक रहस्यवाद का एक मिश्रण है। इस पर पूरा वीडियो मैंने बनाया है और वो वीडियो आप तक अभी पहुंच जाएगा कबीर पर। आपको बहुत ज़्यादा अलग से कुछ चीज़ करने की ज़रूरत नहीं होगी। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कबीर के अलावा और कवियों की। जैसे अगर रामानंद की बात हम लोग यहाँ पर करें तो इनका जन्म तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में, तेरह सौ अड़सठ आप कहीं लिख लें, तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ और इनका देहांत चौदह सौ अड़सठ बताया जाता है। रामानंद कान्यकुब्ज के ब्राह्मण थे। इनकी शिक्षा काशी में हुई। भक्तमाल के अनुसार अगर देखें तो यह रामानुजाचार्य की शिष्य परंपरा में चतुर्थ थे। रामानंद अगर हम देखें तो शिष्य रामानुजाचार्य की शिष्य परंपरा में ये चौथे स्थान पर थे। रामानंद के शिष्यों की बात करें तो रामानंद के बारह शिष्य थे, आप लोग जानते भी होंगे। अनंतानंद, सुखानंद, सुरसुरानंद, नरहरानंद, भावानंद, पीपा, कबीर, सेन, धन्ना, रैदास, सुरसुरी और एक थी पद्मावती। तो इस तरीके से आप देखेंगे तो ये इनके कवि हैं, सॉरी इनके शिष्य हैं रामानंद के। नाभादास के मत में रामानंद दसधा भक्ति के आगार थे। रामानंद के शिष्यों में जो कबीर थे, पीपा थे, अनंत दास थे और धन्ना थे, ये बहुत ही प्रसिद्ध थे। कभी-कभी ऐसा भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि रामानंद के गुरु का नाम क्या था। अगर बाई the way ऐसा कोई प्रश्न पूछा जाता है आपसे कि रामानंद के गुरु का नाम क्या था, तो अगर आपको लिखना है आप लिख सकते हैं, कॉपी पेन आपके पास होगा ही। इनके गुरु का नाम था राघवानंद, आप लिख लें राघवानंद। इनके गुरु का नाम था राघवानंद और इन्होंने रामावत संप्रदाय का प्रवर्तन किया। रामानंद ने रामावत संप्रदाय का प्रवर्तन किया। लिख लीजिए, पूछा जाता है रामावत संप्रदाय का प्रवर्तन किया।
रामानंद ने तीर्थ यात्रा, मूर्ति पूजा, वेद आदि का विरोध करते हुए उन्होंने अंत साधना पर बल दिया। रामानंद के गुरु जो राघवानंद जी थे, जैसा कि मैंने अभी आपको लिखाया है कि रामानंद के गुरु का नाम क्या था, राघवानंद। तो इनके गुरु जो थे राघवानंद जी, राघवानंद जी ने सिद्धांत पंच मात्रा नामक ग्रंथ की रचना की। कभी-कभी यह भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि सिद्धांत पंच मात्रा ग्रंथ किसका है, तो आप लिख लें सिद्धांत पंच मात्रा ग्रंथ राघवानंद का है, जो कि रामानंद जी के गुरु थे। अब बात हम लोग रैदास की अगर करें तो रैदास का जन्म काशी में हुआ तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। रैदास जाति के चमार थे, खैर जाति नहीं पूछी जाती है। जन्म स्थान कहाँ है, काशी, ये पूछ लिया जाता है। या मीराबाई के गुरु का नाम क्या था, कई बार ये भी प्रश्न पूछा गया है, तो रैदास थे। जन्मकाल के संबंध में निश्चय पूर्वक कहना संभव नहीं है, लेकिन कुछ विद्वान इन्हें प्रसिद्ध कवयित्री मीरा का गुरु, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि मीरा का गुरु कुछ लोग मानते हैं, और प्रश्न भी पूछा गया है। रैदास का कहीं कहीं नाम रविदास भी आपको देखने को मिलेगा। रविदास की बानी नाम से जो इनकी बानी है उसको संकलित किया गया है। इनके लिखे हुए 40 पद गुरु ग्रंथ साहब में भी संकलित हैं। ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से किसकी बानी गुरु ग्रंथ साहब में भी संकलित है, तो कबीर की तो है ही है, आप जानते ही हैं, साथ में रैदास की भी बानी 40 पद आप लिख लें, रैदास के 40 पद गुरु ग्रंथ साहब में संकलित हैं। और एक सबसे बहुत प्रमुख बात अगर आपको हम बताएं तो प्रमुख बात यह है कि रैदास की जितनी जो रचनाएं हैं, यानी रविदास की बानी, रैदास की रचनाओं में या पदों में जो 40 पद गुरु ग्रंथ साहब में भी संकलित हैं, रैदास की रचनाओं में या पदों में कहीं भी रामानंद का उल्लेख नहीं है, जबकि रामानंद इनके गुरु थे, लेकिन रामानंद का उल्लेख कहीं पर भी नहीं है। निर्गुण ब्रह्म उनके लिए भी जिज्ञासा का विषय है रैदास के लिए। उनकी भाषा सरस, सरल ब्रज भाषा है, जिसमें अवधी, राजस्थानी, खड़ी बोली, उर्दू, फारसी के भी शब्द मिल जाते हैं। और प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग वास समानी, ये पद पूछ लिया जाता है, रैदास का है। कभी कभी ऐसे पंक्ति दे दी जाती है और पूछ ली जाती है किसका है। अब हम लोग गुरु नानक की बात करें, नानक देव की बात करें, तो सिख संप्रदाय के प्रवर्तक गुरु नानक इतिहास एक इतिहास प्रसिद्ध व्यक्ति कह सकते हैं उनको, जिनका जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में वो तलवंडी में हुआ, जो कि लाहौर के निकट में है तलवंडी। इनके पिता का नाम कालूचंद था, माता का नाम तृप्ता था। लेकिन अब यह ननकाना साहब के नाम से जाना जाता है। लाहौर के निकट जो तलवंडी है वो ननकाना के नाम से अब जाना जाता है। इनके पद गुरु ग्रंथ साहब में संकलित हैं। इनकी रचनाएं और भी हैं। गुरु नानक जी की जो और भी रचनाएं हैं उन रचनाओं का नाम अगर आप लिखना चाहें तो आप लिख लें। जपू जी, आसा दीवार, जपू जी रचना गुरु नानक की है। आसा दीवार गुरु नानक की रचना है। रहिरास, रहिरास, रही रास, रहिरास रचना भी नानक की है। सोहिला, सोहिला रचना भी गुरु नानक जी की है। इनके दो पुत्र थे, एक का नाम श्रीचंद था, दूसरे का नाम लक्ष्मी चंद था। श्रीचंद जी ने उदासी संप्रदाय चलाया। उदासी संप्रदाय भी कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं जम्भनाथ की। जम्भनाथ की अगर बात करें तो ये जोधपुर के नागौर प्रदेश में इनका जन्म हुआ चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में, और इन्होंने विश्नोई संप्रदाय की स्थापना की। इनसे बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछा जाता है, लेकिन सिर्फ बिश्नोई संप्रदाय के बारे में ज़रूर पूछा जाता है कि बिश्नोई संप्रदाय की स्थापना किसने की है। तो जम्भनाथ जी के बारे में बिश्नोई संप्रदाय से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। इनके शिष्यों की अगर बात करें जम्भनाथ के, तो शिष्य में दत्तनाथ हैं, मालदेव हैं, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। हरिदास निरंजनी की अगर बात करें तो ये निरंजनी संप्रदाय के कवि हैं। इस संप्रदाय को नाथ पंथ और संत काव्य के बीच की कड़ी माना जा सकता है। आप लिख लें, हरिदास निरंजनी की का जो संप्रदाय है निरंजनी संप्रदाय, इस संप्रदाय को आप लिखें, निरंजनी संप्रदाय को नाथ पंथ, निरंजनी संप्रदाय को नाथ पंथ और संत काव्य के बीच की कड़ी माना जा सकता है। हरिदास निरंजनी की रचनाएं पूछी जाती हैं, कॉपी पेन आपके पास होगा ही, इनकी रचनाओं का नाम लिख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और रचनाएं पूछ ली जाती हैं, फिर आप कहते हैं मैंने तो कभी पढ़ा ही नहीं है।
लिखें, निरपख मूल ग्रंथ, निरपख मूल ग्रंथ। भाई जिस हमारी कक्षाएं तो आप जानते हैं जिस तरीके से ऑफलाइन कक्षाएं होती हैं, लिखाई जाती हैं, वैसे मैं आप लोगों को यहाँ भी लिखाता हूँ जो भी चीज़ें पीडीएफ में नहीं होती हैं। हरिदास निरंजनी के ग्रंथ का नाम लिखें, निरपख मूल ग्रंथ, पूजा जोग ग्रंथ, समाधि जोग ग्रंथ, संग्राम जोग ग्रंथ। लिख लिया आपने चार ग्रंथों का नाम, निरपख मूल ग्रंथ, पूजा जोग ग्रंथ, समाधि जोग ग्रंथ, संग्राम जोग ग्रंथ। इसके अलावा और चार रचनाएं और हैं। हंस प्रबोध ग्रंथ, हंस प्रबोध, हंस प्रबोध ग्रंथ, ब्रह्म स्तुति ग्रंथ, ब्रह्म स्तुति ग्रंथ, जोग ग्रंथ, जोग ऐसे लिखें, जोग, जोग ग्रंथ और अष्टपदी, अष्टपदी, ये हरिदास निरंजनी की रचनाएं हैं। अब इसके बाद हम लोग बात करें दादू दयाल की। इसीलिए पीडीएफ में सारी चीज़ें नहीं शामिल करते हैं कि वीडियो अगर आप देखें तो आपका मन लगा रहे, आप चीज़ों को लिखते चलें, नहीं तो सारी चीज़ें हम पीडीएफ में अगर शामिल ही कर लेंगे तो फिर आप कहेंगे चलो ये तो पीडीएफ से लिख ही लेंगे। लेकिन इसीलिए पीडीएफ में नहीं होती कि आपका भी मन लगे और चीज़ों को आप गौर से सुने, गौर से देखें। दादू दयाल की अगर बात करें तो इनका जन्म 1544 ईस्वी में अहमदाबाद के निकट माना जाता है, जबकि रामकुमार वर्मा ने इनका जन्म 1601 ईस्वी बताया है। इन्होंने दादू पंथ का प्रवर्तन किया। एक धर्म सुधारक, समाज सुधारक के रूप में ये रहस्यवादी कवि हैं दादू दयाल जी। इनके पंथ को परम ब्रह्म संप्रदाय भी कहा जाता है। आप लिख लें, दादू दयाल के पंथ को परम ब्रह्म संप्रदाय भी कहा जाता है। इनके शिष्यों में अगर बात करें तो रज्जब का नाम आपने सुना होगा, सुंदर दास का नाम आपने सुना होगा। ये दो प्रमुख शिष्य हैं दादू दयाल के, रज्जब, सुंदर दास। इसके अलावा प्रागदास भी हैं, जनगोपाल दास भी हैं, तो और भी इनके शिष्य हैं, लेकिन इनके शिष्यों में रज्जब और सुंदर दास का नाम बहुत ही प्रमुख है। और दादू दयाल की एक रचना है जिसका नाम शायद आप लोग जानते भी हों। इनकी रचनाओं का जो संकलन है वो हरडे वाणी नाम से है। हरडे वाणी आप लिख लें, पूछा जाता है प्रश्न, हरडे वाणी, हरडे वाणी लिख लिया आपने। दादू दयाल की रचनाओं का संकलन हरडे वाणी नाम से है। किसने किया? बाय the way कभी यह आपके दिमाग में ऐसे सव, ऐसा सवाल उठ सकता है कि किसने किया आखिर संकलन, तो मैं आपको बताऊं, उनके जो शिष्य हैं ये संत दास और जगन्नाथ दास, इन लोगों ने, दोनों ने किया है। हरडे वाणी नाम से दादू दयाल के पदों का जो संकलन है, रचनाओं का जो संकलन है, वो हरडे वाणी नाम से संत दास और जगन्नाथ दास ने किया है। हो गया। अब बात करते हैं मलूक दास की, जिनका जन्म 1574 ईस्वी में बताया जाता है। इनके लिखे ग्रंथों का नाम आप लिख लें, यहाँ पर मैंने दे दिया है। ज्ञानबोध, रतन खान, भक्त वच्छावली, भक्ति विवेक, ज्ञान परोक्ष, बारह खड़ी, राम अवतार लीला आदि इनकी रचनाएं हैं। इसके अलावा आप लिखना चाहें तो ब्रजलीला, ध्रुव चरित भी इन्हीं की रचनाएं हैं मलूक दास की। और मलूक दास के बारे में तो आप जानते ही हैं, बहुत ही प्रमुख इनका एक पद है कि अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। तो इनके बारे में आप जानते ही हैं, इनके पद को आप जानते हैं। अब अगर बात हम सुंदरदास की करें तो इनका जन्म पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में माना जाता है, पंद्रह सौ छियानवे में। ये दादू दयाल के शिष्य हैं, ऐसा मैंने अभी आपको पहले भी बताया है, और एक प्रतिभाशाली कवि भी हैं। इनके लिखे ग्रंथों में ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास प्रसिद्ध है। सुंदरदास की दो रचनाएं हैं। सुंदर विलास तो बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन ज्ञान समुद्र पूछा ही जाता है, तो इसे ध्यान रखिएगा। सुंदरदास की दो रचनाएं, नाम लिख लीजिए, ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास। इनकी रचनाओं का संकलन सुंदर ग्रंथावली में, सुंदर ग्रंथावली नाम से हरिनारायण शर्मा ने किया है। सुंदरदास श्रृंगार रस के परम विरोधी हैं। ये भी कभी-कभी पूछ लिया था कि श्रृंगार रस के परम विरोधी कवि कौन है, तो सुंदरदास। केशवदास की जो रसिक प्रिया है आप जानते होंगे, केशवदास की रसिक प्रिया और नंददास की रचना रसमंजरी के नाम आपने सुना होगा, जो कि श्रृंगार, श्रृंगारिक रचना है। उसका विरोध, उसकी निंदा अपने एक छंद में सुंदरदास ने की है, सुंदरदास ने की है, आप लोग जानते भी होंगे जहां तक मुझे उम्मीद है। इनकी रचनाओं में, सुंदरदास की रचनाओं में, यानी ज्ञान समुद्र की बात करें चाहे सुंदर विलास की बात करें, ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। और इसके अलावा लाल पंथ के प्रवर्तक लालदास हैं, लालदास का भी नाम आपने सुना होगा। रज्जब की बात भी मैंने की है, रज्जब के बारे में भी आप लोग जानते होंगे।
तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर इस पे आपने सारा चीज़ देख लिया, सब कुछ कर लिया, तो आपका कोई भी प्रश्न मुझे नहीं लगता है कि आपका छूटेगा। जैसे आप जानते ही होंगे, यहाँ पर थोड़ा सा और आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे कि इसके अलावा लाल पंथ के प्रवर्तक मैंने आपको लाल दास बताया, और बाबा लाली संप्रदाय के प्रवर्तक बाबा लाल हैं। संत रज्जब बाबरी पंथ की बाबरी साहिबा हैं, और संत सदना का नाम सुना होगा, संत पीपा हैं, संत सेन हैं, संत धन्ना भी हैं, तो बहुत सारे कवि हैं। और इसके अलावा आप ये भी जानते होंगे, थोड़ा बहुत आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे शेख फरीद के बारे में। शेख फरीद आप लिख लें, जिनका जन्म पंद्रह चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ। शेख फरीद का जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ। शेख फरीद भी पंजाब के संत कवियों में उल्लेखनीय हैं। आदि ग्रंथ में इनके चार पद संकलित हैं। संत वीरमान की उपदेश परक रचनाएं बानी शीर्षक में संकलित की गई हैं। अक्षर अनन्य ने योग और वेदांत पर कई ग्रंथ लिखे हैं और दुर्गा सप्तशती का अनुवाद हिंदी पद में किया है। तो यहाँ पर शेख फरीद की भी बात हम लोगों ने कर ली है। शेख फरीद के अलावा आप लिख लें रज्जब की रचना। रज्जब की रचना का नाम आपको लिखा दें, कॉपी पेन आपके पास होगा ही, लिख लीजिए। रज्जब की रचना का नाम था सवंगी, सवंगी, सवंगी। रज्जब की रचना लिख लीजिए। रज्जब की रचना का नाम सवंगी है। निपट, निपट निरंजन, एक कवि का नाम लिखिए, निपट निरंजन, कवि का नाम लिखें निपट निरंजन, जिनका, जिनकी रचना है निपट निरंजन की रचना का नाम लिख लीजिए। निपट निरंजन की रचना का नाम लिखिए शांत सारसी, शांत सारसी और निरंजन संग्रह। निपट निरंजन की दो रचना का नाम लिखिए, शांत सारसी और दूसरी रचना निरंजन संग्रह, निरंजन संग्रह लिख लिया आपने। तो इस तरीके से इन रचनाओं का भी नाम मैंने आपको लिखा दिया है और इसी पर संबंधित रात में लाइव क्लास होगी। लाइव क्लास नौ बजे होगी और उसमें आप लोग ज़रूर रहिएगा। और अगर आप हमारे मेंबर बनना चाहते हैं, पेड मेंबर्स, तो ऊपर जैसा कि मैंने बताया है उस दिए गए नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके आप सारी जानकारी ले सकते हैं। और जो हमारे पेड मेंबर्स हैं उन्हें अभी कबीर से संबंधित जो मैंने बताया है कि पूरा वीडियो है, वो कबीर से संबंधित भी वीडियो आपको दे दिया जाएगा। तो रात में लाइव कक्षा में संतमार्गी या ज्ञानमार्गी काव्यधारा से संबंधित प्रश्न, कबीर से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। आप लोग तैयार रहिएगा। और अब आपकी कक्षाएं ऐसे ही लगातार चलती रहेंगी। हम लोग फिर मिलेंगे रात में नौ बजे लाइव कक्षा में।